Hello friends, roti cover बनाने के लिए मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल शेप के दो कपड़े के टुकड़े लिए हैं, जिसे कि मैं बीचों बीच फोल्ड करूँगी। तो अभी मैं इसे बीचों बीच इस तरह से फोल्ड कर लूँगी, जिससे कि इसकी चार तह बन जाएंगी। तो ये बीच से फोल्ड करने के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे चार पीसेस में ये बन चुके हैं। तो अभी जब हम इसको कटिंग करेंगे तो इसमें से चार कटिंग पीसेस निकलेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक सर्कल शेप का प्लेट और इसी प्लेट के नाप से मैं इसको कटिंग करूँगी। तो नाप के लिए मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सर्कल शेप का निशान लगा लिया है, ये देखिए। तो प्लेट हटा देते हैं। अब इसी शेप पे जो निशान हमने लगाया है इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी कटिंग स्टार्ट कर रहे हैं। तो सावधानी से इसे कट करें, निशान से बाहर नहीं हमें कट करना है, बिल्कुल निशान के ऊपर से ही इसे कटिंग करनी है हमें। आप चाहे तो अपने हिसाब से बड़ा या छोटा भी सर्कल बना सकते हैं। मैं थोड़ा मीडियम साइज़ का ही बना रही हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, हम रोटी थोड़ी बड़ी बना लेते हैं या फिर कभी छोटी बना लेते हैं। तो ये दोनों साइज़ में ये एक सर्कल परफेक्ट है। तो यहाँ पे मैंने कटिंग कर ली है। तो अब मैंने यहाँ पे एक फोम शीट ली है और इसे इस तरह से फोल्ड करके मैंने दो पार्ट में इसे डिवाइड कर दिया है और इसको कट करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे दो फोम शीट चाहिए। तो यहाँ पे अब मैं एक फोम शीट हटा के पहले ऊपर की लेयर तैयार करूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक कपड़ा रख दिया है और इसकी दूसरी साइड पे भी हम दूसरा पीस लगा देंगे। पीस को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और इसके चारों तरफ हमें सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे अच्छी तरह से, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है और ये दोनों साइड से अच्छा सिला है। बस हमें ध्यान रखना है कि बीच में झोल ना आए। और मैं यहाँ पे ऊपर से दो लाइन और सिलाई करूँगी। इस तरह से सिलाई लगाने से क्या होता है, फोम अच्छे से सेट हो जाती है। तो ये दो सिलाई लगाने के बाद मैं इधर बीचों बीच एक और सिलाई लगा दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसके बॉर्डर के लिए मैंने यहाँ पे मेरून कलर का कपड़ा लिया है। तो ये स्ट्रिप साइज़ का एक कपड़ा है और इसे इस तरह से बॉर्डर बना लेंगे। किसी भी कलर का हम बॉर्डर बना सकते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से सिलाई लगाने के बाद इसे फोल्ड कर लेंगे और दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि ये अच्छा सा बॉर्डर बन के तैयार हो जाएगा और देखने में भी ये सुंदर लगता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, ये बॉर्डर मैंने बना लिया है। और इसी तरह से मैंने दो पीस तैयार कर लिए हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा पीस लिया है कपड़े का, जिससे कि मैं फोल्ड करके डोरी बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से फोल्ड करके इसे सिलाई कर लें और सिलने के बाद फ्रेंड्स इस तरह से फोल्ड करके ये देखिए मैं इसको बीच में इस तरह से रख के और दोनों पीसेस को ऊपर से सिलाई कर दूंगी, ये देखिए। और फ्रेंड्स दोनों पीसेस के आधे भाग को हम इस तरह से सिलाई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए मैंने सिल लिया है, बस आधे पार्ट को सिला है और आधा पार्ट रोटी रखने के लिए मैंने छोड़ दिया है। तो फ्रेंड्स देखा आपने कितने कम कपड़े में ये roti cover बनके तैयार हो गया है और इसे बनाने में 10 से 15 मिनट लगे हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन भी प्रेस कर दे, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको आते रहेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.